हाद आप हलो फ्रेंज आज हम मनाएंगे गवावा जेली अभी देख सकते हैं कि मैंने घर में तियार किया है जेली और कितना जबर्दस तियार हुआ है अभी देख सकते हैं यह पुल्टा करने के बाद वुजूद भी नहीं रहा है इसको आप समझ लिए कि जैम की तरह ही होत किसी भी फ्रूट का गरम जैम बनाते हैं तो उसमें पल्प भी रहता है लेकिन जैली में यह हम अर्क निकालते हैं और फिर उसे जैली तैयार होती है तो बहुत ही लजीज होता है इसको साल भर के लिए बना कर एक सकते हैं सरदियों में जब जायकेदार होता है बहुत जाय तो इसके लिए बैटे हैं तो आदमी लोग उसमें काम कर रहे हैं और लेडिस घर की घर की अपरवाइस करनी है उनको बता रही है ऐसे करना है तो उसके लिए तो यह ज़ी बन जाता था उसके बाद सब को यह गाउं में बढ़ता था तो वहां पर पचास किलो अमरूत के एक स जैली बिल्कुल ऐसा हो चाहिए कि आर पार उसमें से दिखने लगे इस तरह से कि मेरी अंगलियां दूसरी तरह से नजर आ रही है यह देखिए तो इस तरह का बिल्कुल तयार होने चाहिए जैली मैं आपको एक बड़ दिखा देती हूं कि यह जैली किस तरह से देखिए जैली तो चलिए आपको दिखा देती है उसको मैंने कैसे त्यार किया है ग्वावाज जैली बनाने के लिए मैंने एक किलो अम्रूद लिए है पीले वाले लिए हैं अंदर पके हूए है और मुलाइम नहीं है मगर अच्छे बढ़ी अम्रूद है आप देखिए बढ़ी अम पहले काट लेते हैं और इसको हम रफली विल्कुल चॉप करेंगे मैंने हाफ कर लिया है उसके बाद इसको मैं चोटे चोटे पीसी कर लेंगे रफली ही करना है तो इस तरह से मैं सारे काट लूँगी और इसको में एक वैसल ले लिया है मैंने एक पतीला इसके अंदर में डालती जाओंगी सारे मुरूद मैंने काट लिए अब इसके अंदर में पानी डालोंगी इतना पानी डालने के डूब जायां अच्छे से डिप हो जाने चाहिए अब इसको मैं फ्लेम पे रख दूँगी इसको पकने के लिए छोड़ दूँगी लो फ्लेम पे बिल्कुल इसको तब तक पकाएंगे जब तक यह बिल्कुल सॉप नहीं हो जाते और गल नहीं जाते पकते हुए बीस मिनट हो गए हैं अब हमें एक मैशा ले लेते हैं या जिसे डाल मत रते हैं वह ले लिए वह उसको पर यह बिल्कुल साफ हो उसमें मिर्स परसाला कुछ भी ना हो तो इस तरह से इसको मैश कर लेंगे बहुत अच्छी से गल गया है मैं आपको पहले दिखा अब देख सकते हैं यह इस तरह से हो गया अब पांच मिनट और पकाएंगे और उसके वाल चानेंगे फ़र दर पांच मिनट हो चुके हैं अब इसको मैं ठंड़ होने के लिए छोड़ देती हूं फिर मैं आपको नेक दिखाती हूं कि आगे क्या करना है और जैली इसकी कि अब देख सकते हैं कि विल्कुल ठंड़ हो गया अब इसको हम चानेंगे मैंने नीचे बोल ले लिया है उपर से इस तरह से छनी रग दिया और फिर एक कपड़ा रग दिया है तो कपड़ा में हम चानेंगे इस पर मैं सब डाल देती हूं इसका हम चारो तरफ से इसका कपड़ा पकड़ लेंगे और इसको चान लेंगे पानी को इसका इस तरह से इसका पानी निकलेगा आप देख सकते हैं आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इसको कहीं टांग दें और एक गंटे में सारा इसका निकल जाएगा करते हुए निकाल लेंगे इस तरह से आप हाथ से नीचे से दबाये और इधर से जूसरे हाथ से इसको ऐसे कर दें तो दीर दर फेले से करते हुए सारा जूसरे इसका आजया ईए आप देख सकते हैं कि बहुत हद तक निकल गया है मैं नीचे आपको दिखा देती हूं इसमें बचा हुआ है तो अप कपड़े से नहीं निकल रहा है तो मैंने कपड़े को दोके एक बार इसको चन्नी में पूरे पल्प को डाल दिया है अब यह दिरे दिरे आदा एक घंटे में अपना आप सारा यह निकल जाएगा तो फिर मैं आपको दिखाती हूं कि नेक्स्ट आप सकते हैं कि इतना यह सेरफ तयार हो गया है और और इसमें यह जो पर है वह बाकी रह गया तो बिलकुल यह कंशन्ट्रेटिटिड हो गया इसको हम अधा देंगे अब इसको हम बटाएंगे कि आगी क्या करना है इसको मैं उसी बरतन पलट देती हूं अब इसको मैं अब थीर कप यह यह तेलेगी इसमें को लिए तरह दिए इसको कि तौड़ है और फ्लेम को लौ कर दिया जब तक पर फ्लेम को फटेश है अब लो टू मीडियम फ्लेम पे हैं बहुत अच्छी खुजबो आ रही है तो अब इसके अंदर हम चीनी डालेंगे अब यह कप चीनी में डाल रही है तो यह दूसरे कप चीनी डाल रही है और यह तीसरा कप चीनी है अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको अब हम पकाएंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर जब तक यह गाड़ा नहीं हो जाता तो बीच बीच में चलाती रहूंगे और आपको दिखाती रहूंगी कि अब देख सकते हैं कि 15-20 मिनट्स को मैंने रखा हुआ था काफी हद तक यह गाड़ा हो गया है लेकिन अब इसकी कंसिस्टेंसी और हमें थोड़ी सी ठिक करनी है तो इसलिए 10-12 मिनट्स को मैं और भी रखूंगी अब आप देख सकते हैं कि इसमें धीरे-धीरे तार बनने लगाए यह गाड़ा हुने लगा है यह गाड़ा हो रहा का आप देख टो इसको पांच मिनट वो लगें अब इस टेच मैं यह नीबू dal देती हूं यह 3 टेबल स्पून नीबू है टो तो इसमें जो शुगर होती है उसको बैलेंस करता है तो इसलिए हम नीवु डालते हैं इसमें जो जायका आएगा वो थोड़ा खटा मीठा आएगा तो इसको पांच मिनट और पकाएंगे हम थोड़ा पेशन का काम है तो लेकिन बहुत अच्छी चीज बनती है बहुत पसंद आएगा और आप इसको रोटी पराथा ब्रेड इस तरह से तैयार करके बच्चों को दे सकती है 25 नट हो गए इसको पकते हुए अब मैं आपको दिखा देती हूं कि इसकी कंसिस्टेंसी क्या होनी चाहिए कि जिस वक्तर हम इसको बन करना है मैंने काटोरी में पानी लिया है जल सो से छे तो पीठाबटी के बिखाती हो कि अंसे जेम गया है इसमें फैलना ने चाहिए पानी में ऍधर आने पहनले नहीं एक जगा जमा रहे तो मैं आपको पानी फेक के मैं आपको दिखाती हूँ, मैंने इसमें पानी फेक दिया है, आप देख सकते हैं कि यहां पर यह इस तरह से बिल्कुल सेट हो गया है, आप यह देखें कि मैंने इसको हटाया है, तो यह बिल्कुल जम गया है, आप देख सकते हैं, कितना ट्रांस्पेरेंट ते जब यह जम जाएगा तो उस तरह से तेयार हो जाएगा जैसे मैं आपको दिखाया है बिल्कुल सेट हो गया था और मेरे हाथ में आ गया था तो इसको 10 मिन थोड़ा से ठंड़ होने के छोड़ देते हैं फिर इसको जिस भी बरतन में आपको निकाल लो जिस भी बॉटल में का थैट हो प्लेट कर लिए गरम पानी में थ्हें लिएगा यह माइक्रुवैयन में उसको कुछ सेकन्र चलाज दिएगा या धूप में रख दिया तो इसkam डालती हूं कि अभातू हो सब्सक्राइटे बले सकते हैं तो सब्सक्राइटियों तु उसको खमवक्स गश् moins और नि आपको इसको फॉरन बॉटल में पलटना होगा अगर आप जाहा देर पंदा भीस में आदा कंटा चोड़ देंगे तो उसी युटेंसिल में चिपक जागे जिसमें आपने बनाया है तो बहतर ही होगा फॉरन ही जैसे ही थोड़ा सा लगे कि थोड़ा सा थंड़ हो गया है अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आया तो नीचे लाइक बटन ज़र दबा दीजेगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए आया है मैं आप सा रिक्वेस्ट करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बिल्कुल फ्री है अगली बार मिलते हैं किसी नए रेसिपी के साथ तब तक के लिए शुक्रिया देखते रहिए शहलाजस दरखान